आज का वीडियो होने वाला है kabaad se jugaad. Hello friends, welcome and welcome back to my channel Pooja style corner. मैं पूजा इस चैनल पर वो चीज़ें शेयर करती हूँ जो आपसे और आपके घर से जुड़ी हुई है। आज का वीडियो तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि हम ऐसी चीज़ें बनाने वाले हैं जिसमें हम बिल्कुल भी पैसे खर्च नहीं करने वाले। ये सारी चीज़ें मेरे घर में ऑलरेडी थी, बस कबाड़ी था। कुल मिला के हम इसको किस तरीके से एक सुंदर डेकोर में कन्वर्ट करते हैं ये सारी प्रोसेस रहेगी। हो सकता है ये चीज़ें आपके घर में भी पड़ी हो और आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि इसका क्या करना है, तो इस वीडियो में आप देखिए और यदि आप रिक्रिएट करते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर टैग कर देना। Pooja Style Corner मेरा इंस्टाग्राम पेज है, वहाँ पर मैं बहुत सारे रील्स पोस्ट वगैरह शेयर करती हूँ। और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल बटन को प्रेस कर दे इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। चलिए आज का इंटरेस्टिंग वीडियो स्टार्ट करते हैं।
केक तो हम सबके घर आता ही है और केक के नीचे जो बेस होता है हम यूँ ही फेंक देते हैं बिना सोचे समझे, जबकि इसका एमडीएफ काफ़ी स्टडी होता है। इससे बहुत ही सुंदर सुंदर DIY बन सकते हैं, वॉल डेकोर बन सकते हैं। तो आज हम इस वीडियो में इसका बहुत ही सुंदर वॉल डेकोर बनाने वाले हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, इसकी चमकीली पॉलीथीन है इसको निकाल के फेंक देना है। देन हमें एक बेस मिल जाएगा, इस पर हम सबसे पहले बेस कोट अप्लाई करेंगे। उसके लिए मैं यहाँ पर जेसो यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो एक्रिलिक वाइट कलर यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद आपको क्या करना है, अपने मनपसंद कलर, अपनी कलर थीम के अकॉर्डिंग जो भी कलर यूज़ करना है। हम चाहे अपनी लाइफ में रंग भर पाएँ या नहीं, पर हमारे वॉल डेकोर या हमारे DIY में बहुत सारे कलर्स होते हैं। मुझे कलर्स ऑलरेडी बहुत पसंद है। यहाँ पर मैं जो कलर यूज़ कर रही हूँ वो पिंक और पर्पल का कॉम्बिनेशन है जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इन्हें अप्लाई करने के लिए मैं ब्रश का यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि इससे स्ट्रोक आ जाते हैं, तो मैं यहाँ पर स्पॉन्ज का यूज़ कर रही हूँ, काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आ जाती है। और उसके बाद आती है बारी यहाँ पर स्टेंसिलिंग की। आपके पास स्टेंसिल हो तो आप वो यूज़ कर सकते हैं या आप मिरर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, स्टेंसिल ले रही हूँ एक फ्लावर पैटर्न का और इस पर जो अप्लाई करूँगी दो टाइप के टेक्सचर पेस्ट यूज़ करूँगी। यदि आपके पास ये वाली चीज़ नहीं है तो आप सेकेंड ऑप्शन पे जा सकते हैं। तो फर्स्टली मैं जो यूज़ करने वाली हूँ इस टाइप का एम्बोसिंग टेक्सचर पेस्ट मैंने लिया था इट्सी बिट्सी जब मैंने विजिट किया था, तब से मैंने इसे यूज़ ही नहीं किया, मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं इसे कैसे यूज़ करूं। तो मैंने क्या किया, स्टेंसिलिंग इस तरीके से अपनी उंगलियों का यूज़ करी, इससे बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास हर तरीके के टूल्स हो, आप आराम से घर पे, क्योंकि हमें DIY बनाना है और वो अच्छा बनना चाहिए, ज़रूरी नहीं है कि आपके पास हर टूल्स हो। तो यहाँ पर मैं अपनी उंगलियों का यूज़ कर रही हूँ। इस टेक्सचर पेस्ट को इस तरीके से अप्लाई करेंगे। थोड़ा स्लिपरी सा है, आई थिंक, मुझे नहीं पता है क्या है, फर्स्ट टाइम मैंने यूज़ किया है, देखते हैं इसका रिजल्ट कैसा रहता है।
सेकंड, अगर आपके पास ये नहीं है तो आप यूज़ कर सकते हैं वॉल पुट्टी या पीओपी। उसमें आपको जस्ट कलर ऐड करना है, थोड़ा सा पानी और थोड़ा सा टेक्सचर आपको इस टाइप का रखना है कि वो इतना लिक्विड भी ना हो कि आपकी जो स्टेंसिलिंग है फैल जाए। नॉर्मली आपको हाथों से ही इसे फैलाना है। यू कैन सी कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है अभी से। तो मैंने कलर कॉम्बिनेशन कुछ इस तरीके से रखा है। कलर कॉम्बिनेशन तो आप पे डिपेंड करता है ना कि आपको कौन सा चाहिए। देन अब बारी आती है इसकी बैकग्राउंड की। तो यहाँ पर बैकग्राउंड की नहीं, जो इसकी बॉर्डर की। तो बॉर्डर पे हमें क्या करना है, बहुत सारे मिरर्स लगाना है। मुझे मिरर्स पर्सनली बहुत पसंद है एंड ट्रेडिशनल वॉल डेकोर में अगर मिरर आपने लगा दिया तो बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है, अलग ही लुक आ जाता है। तो बस हमें क्या करना है, आ, ये जो मिरर है राउंड शेप में मैंने यहाँ यूज़ किए हैं, बहुत सारे शेप आजकल मिल जाते हैं, आप वो यूज़ कर सकते हैं, बट मेरे पास यही थे तो मैंने इन्हें ही यूज़ किया। ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे, बहुत ही जल्दी बनने वाला ये DIY है और बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगा। आप कहीं पर भी इसको हैंग कर सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा लगेगा। इसके पीछे जस्ट मैंने एक वायर लिया और आ, क्ले से अटैच कर दिया, देन इसको हैंग कर दिया और देखिए इसका फाइनल रिवील। चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट DIY हम क्या बनाने वाले हैं। मेरे पास ये एक प्लाई का टुकड़ा पड़ा हुआ था, समझ में नहीं आ रहा था कि क्या बनाऊं इसका। तो फर्स्टली तो मैंने क्या किया, बेस कोट कर लिया। हमें कोई भी चीज़ पेंट करना है ना, सबसे पहले बेस कोट कर लेना है। अगर आपकी नींव अच्छी है तो आपका घर अच्छा बनेगा। वही प्रोसेस है कि अगर आपका बेस अच्छा है तो आगे के कलर अच्छे से उभर के आएंगे। तो जस्ट आपको बेस कोट करने के बाद क्या करना है, अपने मनपसंद कलर, मैं चाहती थी थोड़ा सा कलर कॉम्बिनेशन यहाँ पर हो, एक ही कलर से मैं इसे आ, कलर पेंट नहीं करना चाहती थी। तो यहाँ पर मैंने येलो और आ, इस टाइप का ग्रीन जो थोड़ा सा आजकल चल रहा है पेस्टल ग्रीन, ये वाले मैंने कलर किए हैं और ये दोनों ही चौक पेंट है। अगेन आप यहाँ पर स्पॉन्ज यूज़ कीजिए, काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आती है। तो अगर आपके पास नहीं है तो ब्रश भी यूज़ कर सकते हैं, बस आपको अच्छे से पेंट करना है इसको। इस तरीके से मैंने थोड़ा मर्ज करते हुए इसे पेंट कर लिया। देन हम वापस से स्टेंसिलिंग करेंगे और यहाँ पर मैं पिंक कलर में सारी चीज़ें थोड़ी सी मेट फिनिश में रखना चाहती थी, थोड़े कलर कॉम्बिनेशन एकदम चटाक वाले मैंने यहाँ पर यूज़ नहीं किए हैं जो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। तो इस तरीके से मैंने फ्लावर पैटर्न को बीच में एक फ्लावर बनाया है, देन हाफ हाफ करके साइड में कर दिया।
अब बारी आती है इसको और अच्छे से डेकोरेट करने की। हम इसको कैसे, मतलब एक वॉल डेकोर बन रहा है तो अभी तो फ़िलहाल ये सिंपल लग रहा है। इसके लिए अब हम क्या करेंगे, हमारी पुरानी जो बॉटल्स एक्रिलिक कलर की ख़त्म हो जाती है हम ऐसे ही फेंक देते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो बॉटल्स ली है और इन्हें अच्छे से क्लीन कर लिया, कुछ नहीं किया, बस पानी में एक दिन के लिए छोड़ दिया था, दूसरे दिन क्लीन कर ली। इसे अच्छे से क्लीन करने के बाद आपको क्या करना है, अपनी जो ग्लू गन है उससे या फिर आपके पास फेवी बॉन्ड है उससे यहाँ पर स्टिक कर देना है। और आप छोटे-छोटे से फ्लावर्स वगैरह अगर आपके पास है उसको यहाँ पर लगा दीजिए। ये काफ़ी सुंदर वॉल डेकोर लग रहा था, मुझे लग नहीं रहा था कि ये इतना अच्छा बन के आएगा, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। देन मैंने अगेन इसको कैसे हैंग किया है, एक वायरली क्ले से अटैच कर दिया। देन आप इसका फाइनल आउटकम देख सकते हैं। नेक्स्ट DIY की बात करूँ तो इसमें मैंने बिल्कुल भी मेहनत ही नहीं की है, बहुत ही जल्दी। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो ये DIY आप ज़रूर बना सकते हैं। आपके पास पुरानी फ्रेम्स वगैरह पड़ी है और एक ही तरह की फ्रेम देख के बोर हो गए हैं, आपको जस्ट क्या करना है, फ्रेम लेना है। मेरे पास तो ये मीशो की फ्रेम्स थी, बहुत ही ज़्यादा सस्ते में मेरे को मिल गई थी और मैंने सोचा चलो इसको आप अलग तरीके से यूज़ करते हैं। मैंने क्या किया, इसके पीछे से एमडीएफ निकाल लिया और उसके बाद मुझे जो भी कलर थीम चाहिए थी, मेरे पास ये एक कपड़ा पड़ा हुआ था यूँ ही, तो मैंने जस्ट इस ग्रीन कलर का कॉम्बिनेशन में चाह रही थी तो मैंने ये वाला कपड़ा यहाँ पर लगा दिया। आप ग्लूगन से अटैच कर सकते हो, जैसे भी आपको स्टिक करना है, आपके पास फेविकॉल है, फेवी बॉन्ड है, ग्लूगन है, उससे आप इस तरीके से फिक्स कर लीजिए। अगर आपके पास इस टाइप के एलिमेंट नहीं है, ये ब्रास एलिमेंट है, मेरे पास पड़ा था काफ़ी टाइम से, मेरी फ्रेंड ने मुझे छत्तीसगढ़ से पहुंचाया था, उसके बाद से ये यूँ ही रखा था। मैंने सोचा चलो इस आजकल इस टाइप के वॉल डेकोर बहुत काम में आते हैं। कलर कॉम्बिनेशन ग्रीन का ही डार्क कलर मैंने यहाँ पर लेस का लिया है और कट करके यहाँ पर स्टिक कर दिए। बहुत सुंदर लग रहा था, बहुत ही ट्रेडिशनल लुक आ रहा था और बिना किसी मेहनत के फटाफट बन गया और पैसा तो मेरा बिल्कुल भी नहीं लगा। आप बताइए आपको कैसा लगा ये DIY। चलिए नेक्स्ट DIY देख लेते हैं। यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना है, वाइट पुट्टी, सीमेंट या पीओपी जो भी लेना है। मैंने पीओपी यहाँ पर लिया है ताकि अच्छे से एक बेस बने। मेरे पास ये आ, किसी पैकेजिंग में थर्माकोल आए हुए थे, जस्ट मैंने पीओपी घोल के इसके अंदर डाल दी और दीपक और दिए को इस तरीके से अरेंज कर दिया। पहले मैंने इसको क्या किया था कि इसी टेक्सचर पेस्ट से स्टिक करने की कोशिश की थी इन दीपक वगैरह को। बट ये अच्छे से स्टिक नहीं हुए, गिर गए और फिर मैंने अभी वीडियो क्लिप में नहीं है बट ये गिर गए थे तो फिर मैंने क्ले से इसको अच्छे से बॉन्ड कर दिया, अच्छे से चिपका लिया ताकि एक अच्छी सी फिनिशिंग आए। तो क्ले बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है किसी भी DIY में, तो क्ले तो आपके पास होना ही चाहिए। मेरे पास पहले से था इसलिए ये DIY मेरे लिए तो ज़ीरो कॉस्ट है। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से इसको फिर एक दिन के लिए छोड़ दिया। मैंने दूसरे दिन देखा अभी भी थोड़ा सा गीला था ये, फिर मैंने सोचा चलो दो दिन के लिए छोड़ देते। ये वीडियो लेट इसी DIY की वजह से हुआ है क्योंकि ये अच्छे से ड्राई नहीं हो पा रहा था। फिर मैंने लास्ट में इसको इसमें से थर्माकोल से बाहर निकाला और उसके बाद देखा कि बहुत सारे इधर उधर चीज़ें निकल रही है, बिखर रही है, इसकी जो पेस्ट है वो निकल रहा है। तो मैंने थोड़ा सा फिर क्या किया, ये सैंडिंग पेपर लिया, इसे थोड़ा सा रब करके एक अच्छी फिनिशिंग देने की कोशिश की। उसके बाद मैंने इसको जेसो से पूरा कम्प्लीटली पेंट कर दिया ताकि एक बेस कोट मिल जाए। देन आपके अकॉर्डिंग आपको जो भी कलर करना है यहाँ पर कर सकते हैं। मुझे थोड़ा सा पीओपी के साथ काम करने में थोड़ा सा मज़ा नहीं आया इस बार, पता नहीं ये तो या तो ज़्यादा टाइम से ये रखी हुई थी इस वजह से मुझे नहीं पता, पर लास्ट आउटकम तो अच्छा ही है, पर थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम हो रही थी। तो मैंने यहाँ पर कलर थीम इस तरीके से रखी है, आप कोई भी कलर कॉम्बिनेशन रख सकते हैं। मैंने पहले ही बताया ये आपकी चॉइस है कि आपको अपने घर में किस कलर से डेकोरेट करना है। मैं जस्ट आपको आइडिया दे रही हूँ और ज़रूरी नहीं है कि आपको बहुत सारे पैसे खर्च करना है। घर में बहुत सारी चीज़ें होती है जिससे आप अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं। बस आप थोड़ा सा अपना दिमाग लगाइए क्रिएटिव, तो आप देखिए कि आपके पास क्या-क्या है। किचन में जाइए, आपके बेडरूम में जाइए, कुछ ना कुछ तो आपके ज़्यादा कुछ नहीं तो कार्डबोर्ड तो निकल ही आएगा। इस तरीके से आप अपने घर के लिए डेकोर बना सकते हैं और इसका देखिए फाइनल आउटकम।
तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो। इस तरह से आप अपने घर के कबाड़ का यूज़ करके सुंदर सुंदर DIY बना सकते हैं और इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कर देना और कमेंट करके जरूर बताना कि कौन सा DIY आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। अपने लाइफ में कुछ ना कुछ क्रिएटिव करते रहिए। सो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye.